अगर आप भी नाग की एलर्जी यानि कि आपकी जो नाग है वो अमेशा वैती रहती है। जैसे ही मोसम अलका सा चेंज होता है। आपको जुखाम लग जाती है, चेश्ट में कफ जम जाता है। अगर आप इस तरह की समस्या से परिशान है ना, तो ये नुस्खा आपके समस्चा से तो आप भी अगर ये समस्चा का सामना कर रहे हैं तो एक बार इस नुस्खे को जरूर आजमा कर देखना वो सकता है आपकी नाक की ऐलर्जी अमेशा के लिए खतम हो जाए या फिर आपके लिए ये रामबान साबित हो क्योंकि ऐसा नुस्खा है कैसी भी नाक वे रही हो आपको तुरंथ फायदा मिलेगा और आप अच्छा मैसुस करेंगे इस नुस्खे को आजमाते ही पांच मिनिट में आपको जो है इसका असर नजर आ जाएगा तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको क्या चाहिए ये हैं आमारे पास देशी कपूर दोस्तों य कैसा भी जुखाम होगा न बैंकर वाला वो भी तुरंथ ठीक होने लगेगा जिनको ये नुस्खा सूट हो जाता है न दोस्तों उनको इससे इतनी जल्दी फायदा मिलता है जितनी जल्दी दवा खाके भी आपको नई मिलता होगा बहुती असरदार नुस्खा है तो आपक को बहुत ज्यादा कपूर लेने की जरूरत नहीं है बिल्कुल छोटी सी आपको कपूर लेनी है जैसे मैंने आपको यह आपको दिखा दिया है लेकिन कपूर जो है न बहुत ज्यादा असरदार होती है दूसरी चीज आपको क्या चाहिए आपको चाहिए सर्सों का तेल अक गर वो सर्षों का तेल इस्तिमाल गर में नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं है छोटी बोटल में आप थोड़ा सा तेल लाकर रख लें और जब आपको समस्या होना तभी आप तुरंत इसका इस्तिमाल कर लें दवाई खाने की बजाए ये नुस्खा बहुत ज्यादा फाइद करना कि दोनों चीजों को डालने के बाद में आपको बहुत देर तक रखने की ज़रूरत नहीं है सिर्फ आपको एक साप सुत्रा रूमाल लेना है क्लीन होना चाहिए बर्तन भी रूमाल भी जिन चीजों का आप इस्तिमाल कर रहे हो और उसकी स्वार फाल किया है उसको चा कारो कोनों से पकड़ कर पोटली की जैसा बना लेना और इसको बैठे बैठे आपको स्मेल कर रहा है बस इतना ही काम है चाहे आपकी नाक लगातार बैरे योगी ना वो भी आपको पांस मिनिट में ही असर दिखाई दे जाएगा तुरंत आपको इससे फायदा मिलेगा आप आ दूर लेनी चाहिए कई बार क्या होता है आपको नाक में पोलिप्स हो जाते हैं या फिर कई बार अड़िवड़ने के कारण भी ये समस्या हो जाती है तो आपको अवाइड नहीं करना चाहिए डोक्टर की राय लेनी चाहिए अगर आपको सिर्फ जुखाम या ऐलर्जी की समस्या है तो आप ये नुस्खे आजमा कर तुरंत राहट पा सकते हैं और इस पोटली का इस्तिमाल आप जिनको अलर्जी अमेशा रती है ना दिन में एक बार बना लेना और दिन में आप इसका इस्तिमाल दो से तीन चार बार कर सकते हो बस इसको आपको डखकन वाले डब की भी समस्या रती है तो आप ये नुस्खा आजमा सकते हो सिर्फ आपको नाक बैने की समस्या है नाक की अलर्जी है कफ की समस्या नहीं है तो आपको ये लेने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है अगर कफ की समस्या है तो ही आपको ये आजमाना है इस नुस्खे के लिए आ हमारे पास आउला पाउडर आउला जो होता है न उसका चूरन आप ले आना ये आयुरुवेद के श्टोर पे आपको अच्छा मिल जाएगा वहां से आप लाकर इसका इस्तिमाल कर सकते हो एक बार में आप 50 ग्राम ले आना काफी हो जाएगा काफी दिन तक चलता है बहुत ज इसके साथ में आपको यहां पे चोथाई चमच के जितना अलधी पाउडर लेना है जिसका इस्तिमाल आप रोजाना सब्जी बनाने के लिए करते हैं वही अलधी आपके गर में जो रखी है उसका इस्तिमाल आप कर लेना क्वांटिटी का आपको खास ध्यान रखना है मैं याप एक दिन के लिए जैसे मैंने बोला बता रही हूँ आप अगर इसे एक साथ ज़्यादा बनाना चाते हैं तो जैसे मैंने एक दिन का मेजर्मेंट आपको बताया है इसी के इसाब से आप जो है इसे बढ़ा कर और ज्यादा दिन के लिए भी बना कर रख सकते हो लेकिन सुरुवात में मैं आपको यहां पे सजेस्ट करूंगी आप इस तरीके से बना कर इसे सबताबर आजमा कर देखना अगर आपको फायदा लगता है ना तो आप इसे बना कर रख सकते हो जब भी आपको समश्या लगे तो आप इसे दो चैर दिन आजमा कर अपनी समश्या से छोटकारा पा सकते हो अगर आप इसे लगातार आजमाते हैं तो हो सकता है आप हमेश्या के लिए कपकी समश्या से छोटकारा पाले अब इसका जो लेने का तरीका है वो अम के से रहेगा आपने जो ये मिश्रन तयार किया है इसको आपको दो बार में लेना दिन में दो बार यानि कि सुबै और शाम को सुबै आप खाने के बाद में ले सकते हो और शाम को भी आप इसे खाने के बाद में ले सकते हो गुंगुने पानी के साथ में आपको आदा चमस ए बार आने लगता है ज्यान एक रखना है ठंडे पानी में इस्तेमाल नहीं करना है इसको गुनगुने पानी के साथ में ही लेना है और दूसरा आप जो ठंडी चीजे खाते हैं उनके आपको कुछ दिन परेज रखने होगे ठंडी चीजे आपको ज्यादा नहीं खानी है ठंड आपको जो है फाइदा इससे मिलेगा अगर आपको सिर्फ नाक बेती है ना तो आपको दूसरा वाला नुस्खा लेने की ज़रूरत नहीए जब भी आपको लगे चीके आ रही है लगातार नाक बै रही है तो आप ये पोटली वाला नुस्खा कर लेना ये अकेला ही काफी असरदार है जो खाम की जो समश्या होती है उसको ठीक करने के लिए जिनको एलर्जी और कफ की समश्या है वो इन दोनों ही नुस्खे को कम से कम तीन महीने तक लगातार जो है आजमा सकती हो तभी आपको इसके बैस्ट रिजल्ट मिलेंगे ये था अमारा आजका नुस्खा अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर कमेंट और चैनल पे पहली बार आए है तो सब्सक्राइब कर लेना वीडियो द टेखने के लिए धन्यवाद